Hello friends, welcome to Studykar. दोस्तों RRC group D 2022 के एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 17 अगस्त 2022 के फर्स्ट शिफ्ट के में पूछे गए प्रश्नों को। तो जो फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका एनालिसिस करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। इसके अलावा वीडियो में ही आपको बताया जाएगा कि आप इसका फ्री पीडीएफ कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसको शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। फर्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों कार्य निकालने से संबंधित, यानी आपको कुछ नंबर दिए गए थे जिसमें आपको कार्य निकालना था। तो कार्य का जो सूत्र होता है वो होता है कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन। तो इस सूत्र का उपयोग करके आप कार्य निकाल सकते थे। इन तीनों में से अगर दो का मान दिया गया है या दो का मान पता है तो आप तीसरे का मान आसानी से निकाल सकते हैं। तो वर्क बराबर क्या होता है, एफ इंटू एस, ठीक है, यानी कि वर्क इक्वल टू एफ यानी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो आप इस फॉर्मूले का उपयोग करके और कार्य को निकाल सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था विटामिन डी से संबंधित। तो विटामिन डी का रासायनिक नाम पूछा गया था कि विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है। तो विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है दोस्तों कैल्सीफेरॉल। क्या होता है? कैल्सीफेरॉल। अब हम जितने भी विटामिन हैं उनके नाम भी डिस्कस करते हैं क्योंकि आने वाले शिफ्ट में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है। विटामिन बी फर्स्ट का रासायनिक नाम क्या है? थाइमीन है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन है। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? पेंटोथेनिक एसिड है। इसी प्रकार से विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? नियासिन है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? पायरिडॉक्सिन है। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? बायोटिन है। विटामिन बी ट्वेल्व को जरूर याद रखिएगा, इसका नाम पूछा जाता है। तो इसका नाम है दोस्तों साइनोकोबाल्मिन। क्या नाम है? साइनोकोबाल्मिन। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल अभी हमने डिस्कस किया है। विटामिन ई का टैकोफेरॉल और विटामिन के का रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन। क्या नाम है दोस्तों? फिलोक्विनोन। तो ये आप याद रख सकते हैं और आने वाले एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं, यानी आने वाली जो शिफ्ट है उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इनको आप नोट कर लीजिएगा। अब अगला प्रश्न था दोस्तों विज्ञान की शाखाओं से रिलेटेड। तो कुछ ब्रांचेज हम डिस्कस कर लेते हैं, सभी ब्रांचेज तो डिस्कस नहीं करेंगे, इंपॉर्टेंट ब्रांचेज डिस्कस कर रहे हैं। तो विज्ञान की प्रमुख शाखाओं से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। तो एग्रोनॉमिक्स की बात करें तो यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें भूमि और फसलों के प्रबंधन यानी मैनेजमेंट का अध्ययन किया जाता है। एग्रोनॉमी किसे बोलते हैं? इस विज्ञान में खाद्यान्नों के उत्पादन और कृषि संबंधी प्रौद्योगिकी एवं विकास का अध्ययन किया जाता है। इसी प्रकार से हीमेटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत ब्लड और रुधिर रोगों का अध्ययन किया जाता है, यानी ब्लड और उससे रिलेटेड जो डिजीज होती हैं उनका अध्ययन किया जाता है हीमेटोलॉजी में। तो कुछ विज्ञान की शाखाओं से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये प्रमुख शाखाएं हैं, इनको आप नोट कर लीजिएगा, ये भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन था दोस्तों उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से रिलेटेड। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्या होते हैं इसको हम जान लेते हैं। तो ऐसे वन क्षेत्र जो भूमध्य रेखा से दक्षिण या उत्तर में लगभग पांच डिग्री अक्षांश के भीतर पाए जाते हैं, तो ऐसे वनों को हम उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन बोलते हैं। ये वन एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका और प्रशांत द्वीपों में पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, तो जो फॉरेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है उनको भी आप एक बार देख लीजिएगा, क्वेश्चन इसी प्रकार के बन रहे हैं। अगला क्वेश्चन साइंस से रिलेटेड है, ओम का नियम पूछा गया था दोस्तों, ओम का नियम पूछा गया था। तो ओम का नियम जो है क्या है, तो ओम के नियम के अनुसार यदि ताप आदि भौतिक अवस्थाएं नियत रखी जाए तो किसी प्रतिरोध के सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है, यानी V समानुपाती I। ठीक है दोस्तों, तो V विभवांतर और I क्या हो जाएगा, विद्युत धारा हो जाएगा। ठीक है, तो ये ओम का नियम भी पूछा गया था, तो ये फॉर्मूला आप नोट कर लीजिएगा, इस प्रकार का फॉर्मूला भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन था दोस्तों त्योहार से रिलेटेड, जलीकट्टू त्योहार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था कि जलीकट्टू त्योहार किससे संबंधित है या किस राज्य से संबंधित है। तो दोस्तों जलीकट्टू त्योहार की अगर हम बात करें तो ये तमिलनाडु के ग्रामीण इलाकों का एक परंपरागत खेल है। ठीक है, यानी जल्लीकट्टू त्योहार जो है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है, पोंगल त्योहार के समय इसको मनाया जाता है। और हॉर्नबिल त्योहार दोस्तों ये नागालैंड से रिलेटेड है, मुआत्सो उत्सव भी नागालैंड से रिलेटेड है, बोनालू उत्सव ये तेलंगाना से रिलेटेड है, बाथुकामा ये तेलंगाना से, उगड़ी जो है वो कर्नाटक से रिलेटेड है और सिंधु दर्शन जो है लद्दाख से रिलेटेड है। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं त्योहार से रिलेटेड क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों मिल्क ऑफ मैग्नीशिया से रिलेटेड। तो ये साइंस का क्वेश्चन है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के बारे में पूछा गया था। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया को क्या बोला जाता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। क्या बोला जाता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, यानी MgOH का होल टू इसका फॉर्मूला होता है, तो ये भी आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है, तो MgOH का होल टू को हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के नाम से जानते हैं, क्योंकि यह जब जल में घुलता है तो दूध जैसा दिखता है, इसी इसलिए इसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है। इसका उपयोग पेट की अम्लता दूर करने के लिए किया जाता है और जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है इसकी प्रकृति जो होती है वो क्षारीय होती है। ये आप नोट कर लीजिएगा कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की जो प्रकृति होती है वो क्षारीय होती है और इसका उपयोग जो पेट की एसिडिटी है उसको खत्म करने में किया जाता है।
अगला प्रश्न दोस्तों एलिसा टेस्ट से रिलेटेड था। एलिसा टेस्ट किस किससे संबंधित है? तो दोस्तों एलिसा टेस्ट से हम एचआईवी वायरस का पता कर सकते हैं। किसका दोस्तों? एचआईवी का पता कर सकते हैं और एचआईवी रिलेटेड है एड्स से। तो एड्स का फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम इसका फुल फॉर्म होता है, तो यह आप नोट कर लीजिएगा। जो एलिसा टेस्ट है वो किससे रिलेटेड है? एचआईवी से रिलेटेड है, यानी एड्स से रिलेटेड है। सल्फ्यूरिक अम्ल से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो सल्फ्यूरिक अम्ल से जो क्वेश्चन पूछा गया था, आ, कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, तो सल्फ्यूरिक अम्ल की बात करें तो एच टू एस ओ फोर इसका फॉर्मूला होता है, इसका उपयोग बैटरी बनाने में किया जाता है, यानी बैटरियों में किसका उपयोग किया जाता है? सल्फ्यूरिक एसिड का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन था डे से रिलेटेड, विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? दो फरवरी को मनाया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? दो फरवरी को मनाया जाता है। याद रखिएगा एक पॉइंट और कि भारत में कितने रामसर स्थल हो गए, हो गए हैं, तो वो हो गए हैं 75। ठीक है, कितने रामसर स्थल हो गए हैं? 75 हो गए हैं। अगला क्वेश्चन था दोस्तों, हीलियम का ऑक्सीडेशन नंबर पूछा गया था, यानी हीलियम जो गैस होती है उसका ऑक्सीडेशन नंबर पूछा गया था। तो हीलियम का जो सिंबल होता है वो होता है एच ई, और यह एक निष्क्रिय गैस या नोबल गैस कहलाती है, और इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? शून्य होता है। कितना होता है? सॉरी, इसका परमाणु क्रमांक दो होता है। कितना होता है? दो होता है इसका परमाणु क्रमांक, और ऑक्सीडेशन नंबर इसकी शून्य होती है। ठीक है, तो ऑक्सीकरण संख्या शून्य है, परमाणु क्रमांक कितना है? दो है। अगला क्वेश्चन टोक्यो ओलंपिक 2020 से रिलेटेड पूछा गया था। याद रखिएगा 2020 से लेकर के 2022 तक का करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है, तो आप इसको एक बार जरूर देख लें। तो टोक्यो ओलंपिक से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो क्या क्वेश्चन था दोस्तों? मेडल से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा गया था। तो चलिए हम टोक्यो ओलंपिक में भारत को जो मेडल मिले हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो नीरज चोपड़ा की बात करें तो इन्हें गोल्ड मेडल मिला था, मीराबाई चानू को सिल्वर मेडल मिला था, रवि दहिया को सिल्वर मेडल मिला था, पीवी सिंधु को ब्रॉन्ज मेडल, लवलीना बोरगोहेन को ब्रॉन्ज मेडल, बजरंग पुनिया को ब्रॉन्ज मेडल मिला था, और भारतीय पुरुष हॉकी टीम जो थी उसे ब्रॉन्ज मेडल मिला था। तो ये है मेडल टैली भारत की टोक्यो ओलंपिक 2020 में। तो दोस्तों इसको आप नोट जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन था प्रकाश संश्लेषण से रिलेटेड। तो प्रकाश संश्लेषण से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो प्रकाश संश्लेषण एकमात्र ऐसी प्राकृतिक प्रक्रिया है जो वातावरण में ऑक्सीजन छोड़ती है, यानी कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन छोड़ी जाती है। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब किया जाता है, जल का उपयोग किया जाता है, क्लोरोफिल में इसकी प्रक्रिया होती है, और दोस्तों इसके अलावा ग्लूकोज, ऑक्सीजन और जल का निर्माण होता है। तो याद रखिएगा कि जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है इसमें किस गैस का उपयोग किया जाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग किया जाता है। कौन सी गैस इसमें उत्सर्जित होती है तो आ, कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? O2 यानी ऑक्सीजन गैस उत्सर्जित होती है। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के बाद क्या क्या बनता है? तो दोस्तों ग्लूकोज बनता है और इसके अलावा ऑक्सीजन बनती है और हाई जल बनता है। क्या बनता है? वाटर बनता है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। तो प्रकाश संश्लेषण से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे गए थे, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है क्लोरोफिल में संपन्न होती है, ये आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न था दोस्तों कोशिका से रिलेटेड, और ये कोशिका से रिलेटेड क्वेश्चन था, आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? तो कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? लाइसोसोम को कहते हैं। किसे कहते हैं दोस्तों? लाइसोसोम को कहते हैं। और अगला क्वेश्चन था जैन धर्म से रिलेटेड, तो जैन धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन कुछ पूछा गया था, तो चलिए इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर थे? 24 तीर्थंकर थे। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो ऋषभदेव थे। जैन धर्म के संस्थापक कौन है? तो ऋषभदेव हैं। जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर कौन थे? महावीर स्वामी थे। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व में हुआ था। ये सभी पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। महावीर स्वामी का जन्म बिहार में स्थित वैशाली के कुंड ग्राम में हुआ था या कुंडलपुर ग्राम में हुआ था। तो ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं जैन धर्म से रिलेटेड, क्योंकि जैन धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है तो आने वाली शिफ्ट में भी इसके पूछे जाने की संभावना है, ये आप नोट कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। किसे कहा जाता है दोस्तों? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। और अगला क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार को अब क्या कहा जा, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार को पहले क्या कहा जाता था? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कहा जाता था। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा। अब बात आती है दोस्तों पीडीएफ की। तो पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ मिलेगा आपको हमारे एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे एप्लीकेशन पर स्टडी मटेरियल के अलावा फ्री टेस्ट भी दे सकते हैं। तो फ्री टेस्ट और स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारा एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करें। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पर आपको Studykar सर्च करना है और उसको डाउनलोड करने के बाद आप पीडीएफ और फ्री टेस्ट भी दे सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो और आगे भी इसी प्रकार के वीडियो देखना चाहते हो तो आप Studykar को सब्सक्राइब कर लें। सभी दोस्तों को शेयर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।